अर्विन दकेला कल्लू जी हाँ नाम काफी है इनका ये बताने के लिए कि वो कितने अच्छे सिंगर है साथ ही साथ वो बहुत ही बड़े फैमिली ओरियेंटेड परसन है जी हाँ आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन अर्विन दकेला कल्लू ज्वाइन फैमिली में रहते हैं अपने भाई बहनों के साथ रहते हैं साथ ही आपको ये भी बता दे कि वो सेपरेट नहीं हुए जी हाँ बहुत सारे स्टार ऐसे हैं जो कि अपने परिवार से अलग रहते हैं लेकिन अर्विन दकेला कल्लू की कामियाबी आने के बावजूद भी वो अपनी फैमिली के साथ रहते हैं फैमिली ओरियंटेट परसन है साथ ही साथ वो अपने फैमिली सेकेंड नमबर पे आते हैं लेकिन अब बात हो जाए थोड़ी इनकी फैमिली की तो आपको बता दे कि इनकी भावी काफी खुबसूरत है जी हाँ इनकी भावी बहुत खुबसूरत है और इनके बड़े भाई आसु बाबा की बीवी है अभी एक साल पहले ही इनकी शादी हुई है और इनकी भावी इनकी फैमिली के मुताबिक हैं जी हाँ कोई भी नाजो नखरे नहीं है अर्विंद अपने भावी को बहुत ही सम्मान देते हैं साथ ही अपने भावी के लिए ये कहते हैं कि वो मा समान है क्योंकि वो मा की तरह केयर करती है अर्विन समय समय पर अपने इंस्टाग्राम एकाउंट पर और फेस्बुक पर अपने फैमिली की फोटोस पिक्चिस पोस्ट करते रहते हैं वैसे में अर्विन ने अपने भावी के साथ कई पोटो पोस्ट की हैं सोशल मीडिया एकाउंट पर और इससे पता चलता है कि वो अपने भावी का कितना सम्मान करते हैं कितना प्यार देते हैं वैसे भी देवर है अर्विन अकेला कलू और अर्विन का मजाकिया अंदाज लो सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिए